नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में ते चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं भारत सरकार के ठीकाकरन सर्टिफिकेट को 5 देशों से मिली मायनता 36 देशों की यात्रा अब हुई आसान भारत के वैक्सिन सर्टिफिकेट को 5 और देशों ने मायनता दी है इससे पहले 30 देशों की यात्रा आसानी से की जा सकती थी एस्टोनिया फिलिस्तिन किरगिस्तान मौ प्रवेश परिक्षा के नतीजे घोसित 12 सितंबर को ली गई थी परिक्षा नेशनल टेस्टिंग एजनसी ने राष्ट्य पत्रता सब प्रवेश परिक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है नीट 2021 में सामिल होने वाले अभ्यार्थी अब अपना रिजल्ट नीट की ओफिसियल वेबसाइट नीट.nta.nic.in पर चेक कर सकते हैं नेशनल टेस्टिंग एजनसी ने अभ्यार्थियों को उनके रिजिस्टर इमेल पर भी रिजल्ट भेजा है नीट के अभ्यार्थियों की रैंक लिस्ट और स्कोड कार्ड नीट की आधिकारिक वेबसाइट नीट.nta.nic.in पर जल्दी उपलब्ध होंगे आपको बता दे के नीट 2021 परिक्षा 12 सितंबर 2021 को आयोजित किया गया था नीट के आंसर की 15 अक्टूबर को जारी किये जा चुके हैं नीट परिक्षा में भाग लेने वाली लाखों अभ्यार्थियों काफी समय से रिजल्ट किये जाने के इंतिजार में थे इससे पहले कुरोणा के कारण कई बार परिक्षा को इस्थगित करना पड़ा था नीट 2021 में करीब 16 लाख अभ्यार्थियों ने रेजिस्टेशन कराया था लालू यादव ने पुछा सर्सो तेल का भाव बोले क्रिसी कानुना का असर दिखाना बाकी है देश में बढ़ती महंगाई से जनता त्रस्थ विपक्षी दलो के नेता लगातार इस मामले को लेकर सरकार पर हमला बोल रहा है राज़त सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक बार थिर महंगाई को लेकर सरकार पर निसाना साधा है उन्होंने सरसो के तेल की बड़ती किमतों को लेकर ट्वीट किया है लालू ने लिखाया कि सरसो के तेल का क्या भाव है क्या आप इससे खुश हैं रुकिये तीन काले क्रिसी कानूनों का विप्रित रभाव अभी दो-चार वर्चों के बाद और अधिक समझ में आएगा इतना ही नहीं इसके साथ लालू ने सरसो के तेल की बोतल की तस्वीर भी साथ में सेयर की है जिसमें तेल की कीमत साब तोर पर नजर आ रही है बिहार के बड़े ठेकेदारों के ठिकानों पर छापे मारी 100 करोड की काली कमाई का खुलासा इंकम टैक्स ने बिहार और जारकन में कारजरत एक बड़े सडक निर्मान ठेकेदार के खिलाब छापे मारी की है इंकम टेक्स की इस रेड में ठेकेदार के पास लगबग 100 करोड रुपईये की काली कमाई का खुलासा हुआ है खोद केंद्रिय प्रत्रक्ष कर बोर्ड यानि की CBDT ने यह जानकारी दी है कि रोड कंस्ट्रक्शन कंपनी के टिकानों पर छापे मारी की गई है CBDT ने एक बयान में काया कि 5.71 करोड रुपईये की नगदी जप्त की गई है और 10 बैंक लोकरों पर रोक लगा दी गई है 27 अक्टूबर को बिहार जारकन पस्चिम मंगाल और महाराश्ट में चापे मारी की गई थी CBDT कर विभाग के लिए निती तयार करता है चापे मारी से पता चला है कि यह समू सामागिरी की खरीद पर खर्च बढ़ा कर अपने मुनाफे को कम करके दिखा रहा है CBDT ने काया कि समू अन्य विवसायक खर्चों को भी बढ़ा कर दिखाया है बिहार सरकार ने दो शिक्षा पताधिकारी पर की कारवाई सोकवाज नोटी स्थमाया वेतन पर भी रोक पाइमरी और मिडिल इसकुलो के सिक्षकों के सितंबर माह के जीयोबी मद से सितंबर माह का वेतन भुकतान के यह महंगाई भत्ता के साथ वेतन विवरी नहीं भेजने के मामले में दो प्रकंडो के BEO फस गया है DPO स्थापना राजेंदर सिंग ने इस मामले में रगुनातपुर और महाराज गंज के BEO पर सो कॉज किया है दोनों BEO का वेतन स्थगित कर दिया है दि प्रकंडो में कारजिरत नियोजित सिक्छको का मां सितंबर 2021 के वेतन भुगतान एडवाईज में महंगाई भत्ता सत्रफधी की दर से उपलब्द कराया गया है जबकि माँ सितंबर 2021 के वेक्तन भुकतान में महंगाई भत्ता 28 फिजदी की दर से करना था दोनों भी ईयों से पूछा गया कि किस परिस्थिती में 28 फिजदी की जगर 17 फिजदी महंगाई भत्ता भुकतान एडवाईज उपलब्द कराया गया सेवा कर में कटोती नहीं की गई जबकि अन्य प्रकंडों द्वारा बड़े हुए महंगाई भत्ता एडवाईज उपलब्द करायी गई है जीला कायरकरम पदादिकारी ने पत्र प्राप्ती के साथ ही वेतन भुकतान एडवाईज में महंगाई भत्ता एडवाईज 28 फिजदी की दर से उपलब्द कराने का निर्देश दिया है इसके पहले D.E.O. मितलेज कुमार ने D.P.O. स्थापना को पत्र देकर कहा था कि दोनों प्रकंडों के कई सिक्चकों ने इस मामले को मॉबाईल पर जानकारी दी थी D.E.O. ने पूछा था कि दो प्रकंडों की सिक्चकों के साथ ऐसा क्यूं हुआ था पत्ना में सरकारी सिक्चिका पर गबन का आरोप इसकूल की बिल्डिंग बनवाने में 14 लाग खाने का मामला राजधानी पत्ना के धन्रुआ इस्थित हुलास्चक वीर मयद विद्धालै की एक सिक्चिका पर सरकारी रासी गबन करने का आरोप लगा है पुलासक बीर मज़ विद्धाले की प्रभारी सिक्षिका चंचला कुमारी पर विद्धाले भवन निर्मान की रासी गवन करनी और इस काम में करतव विहिंता का आरोप लगा है इस बाबत जिला कैरकरम पदादिकारी मनोज कुमाने धनरुआ के प्रखंड सिक्षा पदादिकारी नवल किसोर सिंग को ततकाल प्रभारी सिक्षिका चंचला कुमारी के विरुद सम्दित फाना में प्राथमे की दर्ज करानी का आदेश दिया है इस बाबत प्रकंट सिक्षा पतादिकारी नवल किसोर सिंग ने बताया कि मामला वर्स 2012-14 का है उस वक्त बिद्दाले भवन निर्मान के लिए प्रभारी सिक्षिका के नाम से समंदित विभाग के द्वारा करीब 14 लाग की रासी अवंडित की गई थी इस दोरान प्रभारी सिक्षिका ने कई अनियमित्ता बर्ती और बीना जमीन की मापी कराय भवन निर्मान का कार्ज सुरू करा दिया जिसके बाद गाओं के ही एक व्यक्ती ने वक्त जमीन पर अपना दावा करते हुए निर्मान कार्ज पर रोक लगा दी बिहार पुलिस महकेमे में चुट्टी पर रोक मुख्यालई को जारी किया गया यहाँ आदेश पुलिस ने सभी तरह की चुट्टियों पर रोक लगाने का फैसला किया है बिहार के डीजीपी एसके सिंगल के आदेश पर एडीजी विधी विवरस्ता विनई कुमार ने चुट्टी पर रोक से संबंदित आदेश पर त्रिजारी किया है इसके मताबिक दिवाली, काली पुजा और छट महापर्व के मौके पर पुलिस बलके अरसकता को देखते हुए राज में अगले 12 दिनों तक पुलिस कर्मियों के सभी प्रकार के अवकास पर रोक लगाई गई है हलाकि बिसेश परिस्तित्यों में अवकास दिया जाएगा लेकिन इसकी मंजूरी वो चस्तरिय अधिकारियों से ही लेनी होगा अवकास के लिए जीला, रेल और अन एकाईयों के सिनियर पुलिस अधिकारियों से ही मंजूरी मिल सकती है बिहार में और बढ़ेगी ठिटोरन, पहाड़ी इलाकों में बरपबारी के असर बिहार में लोगों ने गुलावी ठंड का एहसास काफी पहले लेना सुरू कर दिया है और अब आगे आने वाले दिनों में ठिटोरन और जादा बढ़ेगी मौसम बिभाग ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक प्रदेश के जादातर जीलों में तापमान पहले से और नीचे गया है पहाड़ी इलाकों में हो रही बरपबारी का असर बिहार में दिखने लगा है दिपावली से चट के बीच तापमान में और गिरावट दर्ज होने की उमीद है चट के मौके पर बिहार के लोगों को हलके ठंड वाले कपड़े पानने पढ़ सकते हैं मौसम विवाग के मुताबिक राजबर में मौसम सुस्क बना हुआ है पस्यम और उत्तर पस्यम की तरब से लगातार हवाएं बिहार के सभी हिस्से में प्रवेज कर रही है इसके प्रभाव से हवाओं में ठंड के साथ नमी है पहाडों पर लगातार बर्पवारी की बज़ा से आने वाले दिनों में प्यार के सभी हिस्से में दिन के तापमान में भी गिरावट आएगी इस दोरान अधिकतम तापमान 28-31 डिगरी और नियुनतम तापमान 15-18 डिगरी के बीच रहने का अनुमान है इस दोरान 12-15 किलोमेटर परती गंटा की रपतार से हवाय चलने का अनुमान है इसकी वज़ा से साम से सुबह तक मौसम सर्द रहेगा दुप निकलने के साथ ही 12 चड़ेगा इवं घाटों पर सरद्धालू और चटवर्ती पूरे परिवार के साथ पहुंचते हैं जिससे देखते हुए विशेज तैयारी इवं सतरकता बरतने की जरूरत है इसी संबन में आपता प्रवन्धन की ओर से सभी जीलों के डियम को निर्देश दिया गया है कि वे अपने जीलों में महापर्व चट की तैयारी बेहतर तरीके से करें जिससे चटवर्तियों और स्रद्धालों को किसी तरह के परिशाने ना हो चटवर्व को लेकर पूरी तैयारियां करने का निर्देश देते हैं वे संजय अगरवाल ने काया कि चटवर्व के दौरान COVID-19 के निर् कराने की अवस्चता होगी चट घाटों पर SDRF NDRF के साथ साथ गोताखोर मोटर बोट चालकों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी आपदा विभाग ने चट घाटों के जलस्तर के मोनिटिंग करने का भी निर्देश दिया है वहीं सभी घाटों पर परियाप्त रौशने की विवस्था करने की भी बात कही गई है आपदा प्रवंधन विभाग के सचीव संजे कुमार अगरवाल ने सभी जीलों के डियम को चट पर्व की तैयारियां सुरू करने और बेहतर विवस्था किये जाने की बात कही है अब नहीं लगाना पड़ेगा सरकारी दफ्तरों का चकर मैरिज से लेकर बर्थ सर्टिपिकेट तक उपलत कराएंगे किनर सरकारी योजनाओं का भी लाब गरीबों को दिलाएंगे गरीबों के मदद के लिए सरकार कई कल्यानकारी योजनाये चला रही है लेकिन इन योजनाओं का जानकारी नहीं होने के कारण जरलत मंदों को इसका लाब नहीं मिल पाता है जानकारी के अभाव में लोग इन योजनाओं का लाब उठाने से वंचित हो जाते हैं इनी परिशानियों को दूर करने की पहल और अंगाबाद में की गई है और अंगाबाद में किनरों को सरकारी युजनाओं को जण-जण तक पहचाने की जिम्मेवारी सौपी गई है तो आज के सुर्कियों में बस इतना ही विहार से जुड़ी खबरों के विए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों रिष्टे तोर में शेयर करना ना भूले धन्या